Gyanyagya की इस अनोखी कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूँ आरती। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय। इस अध्याय में हम सीखेंगे वेबसाइट के पेज एडिट करना, नया पेज बनाना और वेबसाइट को लाइव करना। इसके लिए यहाँ एड्रेस बार में टाइप करें sites.google.com, एंटर करें और अब यहाँ पर अपने जीमेल अकाउंट के आईडी और पासवर्ड को डाल करके लॉगिन कर लें। ये देखिए, ये वो वेबसाइट है जो हमने बनाई थी। अब इस पर क्लिक करें। क्लिक करते ही कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। जब हम गूगल के माध्यम से वेबसाइट बनाते हैं तो इस तरह का पेज अपने आप बन जाता है। यहाँ ऊपर ये जो पेन का निशान दिख रहा है, ये पेज एडिट करने के लिए होता है। इसकी मदद से हम पेज में चेंजेस कर सकते हैं। चलिए हम आपको इस पेज का टाइटल और डिस्क्रिप्शन चेंज करके बताते हैं। पेज में चेंजेस करने के लिए सबसे पहले यहाँ एडिट पेज पर क्लिक करें। ये पट्टी टाइटल के लिए है जिसमें होम लिखा हुआ है। आप चाहें तो इस टाइटल को बदल सकते हैं, पर चूँकि ये होम पेज ही है इसलिए हम इसको वही रख रहे हैं। और यहाँ नीचे वाला जो बॉक्स है, यहाँ पर जो भी डिस्क्रिप्शन हम देना चाहते हैं, वेबसाइट के बारे में जो भी लिखना चाहते हैं, वो हम सब यहाँ पर लिख सकते हैं। अभी उदाहरण के बतौर हमने यहाँ डिस्क्रिप्शन में लिखा है, we welcome all the people who want to learn something new. इसी तरह से आप जो जो भी अपनी वेबसाइट के बारे में लिखना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन में आप लिख सकते हैं। जिस तरह से यहाँ पर हमने अंग्रेज़ी में टाइप किया है, उसी तरह से आप हिंदी में या किसी अन्य भाषा में भी टाइप कर सकते हैं गूगल इनपुट टूल की मदद से। और वो कैसे करें, इसके लिए आप हमारी video how to type in Hindi without internet देख सकते हैं। और इस वीडियो की लिंक हमने हमारे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखी है। और उसके बाद इसको आप एड फॉर्मेट करना चाहते हैं, उसके लिए मैटर को सेलेक्ट करें और फिर यहाँ ऊपर से आप फॉन्ट चूज़ कर सकते हैं, फॉन्ट साइज़ चूज़ कर सकते हैं, इसको बोल्ड करना है या इटैलिक करना है या कोई मैटर अंडरलाइन करना है, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। और ये सारे जो ऑप्शंस हैं वो उसी तरह के हैं जिस तरह से एम एस वर्ड में होते हैं। ये यहाँ पर हमने एक नया फॉन्ट चुन लिया है, उसका साइज़ भी बड़ा कर लिया है, इसको बोल्ड कर दिया है। हम इसका कलर बदलना चाहते हैं तो वो कलर भी जो है हमने बदल दिया है और इसका जो है अलाइनमेंट हमने चेंज कर दिया है। अब पूरी फॉर्मेटिंग हो जाने के बाद सेव पर क्लिक कर दें। ये तो हमने पहले से बने हुए पेज को एडिट करना सीखा। अब हम नया पेज बनाना सीखते हैं। ये एडिट वाले ऑप्शन के पास ही क्रिएट पेज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करें। अब यहाँ पर इस पेज को जो भी नाम आप देना चाहते हैं वो दे दें। ये यहाँ पर हमने पेज का नाम दे दिया है कंप्यूटर सीखो। और अब यहाँ से हमको पेज की लोकेशन सेट करना है। यहाँ आप देख सकते हैं दो ऑप्शंस हैं, एक तो put page at the top level और दूसरा है पुट पेज अंडर होम। अभी जो हमने पेज बनाया है वो होम पेज है। अगर हम ये चाहते हैं कि होम पेज के अंतर्गत ये वाला पेज आए तो इसको सिलेक्ट करेंगे, और अगर हम इस पेज को एक नए टॉपिक या नए कैटेगरी की तरह रखना चाहते हैं तो हम ये जो ऊपर ऑलरेडी सिलेक्टेड है इसको बने रहने देंगे। हम इसको एक नए पेज के रूप में लेना चाहते हैं, इसलिए हमने इसको सिलेक्टेड रहने दिया और अब हम क्रिएट पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए, अब यहाँ पर ऊपर होम पेज दिख रहा है, उसके नीचे हमने एक और नई कैटेगरी यहाँ बना दी है या नया टॉपिक यहाँ पर ले लिया है, वो है कंप्यूटर सीखो। ये यहाँ पर टाइटल आ गया। अगर इस टाइटल को भी चेंज करना हो तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं और इस पेज के बारे में जो भी डिस्क्रिप्शन देना है वो यहाँ पर दे दें और उसके बाद सेव पर क्लिक कर दें। अब हम इस टॉपिक के अंतर्गत कुछ और टॉपिक्स डालना चाहते हैं सब कैटेगरी के रूप में, तो उसके लिए हम फिर से एक नया पेज क्रिएट करते हैं। क्रिएट पर हमने क्लिक किया, यहाँ पर पेज का नाम दे दिया एम एस वर्ड 2007 और उसके बाद ये कंप्यूटर सीखो जहाँ लिखा होगा उसके नीचे इस तरह से लिखा हुआ नजर आएगा। हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और अब क्रिएट पर क्लिक कर देंगे। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं दो अलग-अलग आपको मेन टॉपिक्स दिख रहे हैं, होम, कंप्यूटर सीखो और कंप्यूटर सीखो के अंतर्गत अब ये आ गया एम एस वर्ड 2007। इसी तरह से आप और नए पेजेस क्रिएट करते जा सकते हैं। इस पेज का भी डिस्क्रिप्शन दे दें और फिर सेव पर क्लिक कर दें। यहाँ साइड में जिस भी टॉपिक के अंतर्गत और सब टॉपिक्स होंगे उसके सामने इस तरह का एक एरो आपको नज़र आएगा। इसका मतलब ये है कि इस टॉपिक के अंदर और भी टॉपिक्स हैं और अगर आप नहीं चाहते कि वो सब यहाँ पर दिखें तो आप इस पर क्लिक कर दें तो वो हाइड हो जाएंगे। और आपको देखना है कि इसके अंदर कौन-कौन से टॉपिक्स हैं तो इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। जिस तरह से हमने ये पेज इंसर्ट किया है उसी तरह से हम इसे डिलीट भी कर सकते हैं। इसको डिलीट करने के लिए ये जहाँ स्क्रू का निशान है वहाँ पर क्लिक करें। यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है डिलीट पेज। इस ऑप्शन पर क्लिक करने पर एक बार फिर ये आपसे पूछेगा कि क्या आप इस पेज को डिलीट करना चाहते हैं। डिलीट पर क्लिक करने पर यह पेज डिलीट हो जाएगा।
इसी तरह से अगर आपको इस पेज को मूव करना है तो वो भी कर सकते हैं। वापस यहीं स्क्रू के निशान पर जाकर मूव पेज पर क्लिक करें। अब यहाँ पर जिस भी लोकेशन पर आप उसे चाहते हैं वो आपको देना होगा। जैसे कंप्यूटर सीखो के अंतर्गत तो ये पहले ही है, अगर हम चाहते हैं कि ये पेज होम के अंतर्गत आ जाए तो हम इसको चुन लेंगे और उसके बाद मूव पर क्लिक करेंगे तो ये पेज मूव होकर होम में चला जाएगा। अभी ये जो हमारी वेबसाइट है ये प्राइवेट है, यानी केवल हम ही इसको देख सकते हैं। और जब ये बन जाए और आप इसको लाइव करना चाहें ताकि दूसरे लोग भी इसे देख सकें, उसके लिए ये यहाँ शेयर पर क्लिक करें। ये आपकी वेबसाइट का वेब एड्रेस है। अब यदि आप अपनी वेबसाइट के बारे में किसी को बता रहे हैं तो उससे आपको ये पूरा एड्रेस देना होगा। तो इसको आप कॉपी करके नोटपैड में पेस्ट कर लें। यह हमने जो वेब एड्रेस है उसको नोटपैड पर पेस्ट कर लिया है। अब यहाँ पर ये देखिए, ये दिया हुआ है कि कौन आपकी वेबसाइट देख सकता है। यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट ऑप्शन दिया हुआ है पब्लिक ऑन द वेब. इसका मतलब है कि कोई भी इंटरनेट पर आपकी वेबसाइट को देख सकता है। अगर आप ये नहीं चाहते हैं, अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो चेंज पर क्लिक करें। अब ये तीन ऑप्शंस यहाँ आ रहे हैं। इसमें पहला तो वही है पब्लिक ऑन द वेब, यानी कोई भी आपकी वेबसाइट को देख सकता है। दूसरा है एनीवन विद द लिंक, यानी जिसके पास भी लिंक है वो वेबसाइट देख सकता है और यूज़ कर सकता है। इसके बाद तीसरा ऑप्शन है स्पेसिफिक पीपल, यानी जिसके साथ ये लिंक शेयर्ड है केवल वो ही वेबसाइट देख और यूज़ कर सकता है। चूँकि हमको वेबसाइट लाइव करनी है इसलिए हम पहले वाले ऑप्शन को ही सिलेक्टेड रहने देंगे और अब हम सेव पर क्लिक कर देंगे। इसके पीछे वाले पेज पर हमने जो तीन ऑप्शंस बताए थे उसमें से अगर आप स्पेसिफिक वाला चुनते हैं तो यहाँ पर आपको उनके ईमेल एड्रेसेस देना होंगे। अब जिनके भी ईमेल एड्रेसेस आपने यहाँ पर दिए हैं वो केवल वेबसाइट को देख सकते हैं या उसका क्या कर सकते हैं वो आप यहाँ से चुन सकते हैं। केवल वेबसाइट को देख सकते हैं तो कैन व्यू सिलेक्ट करें। अगर आप चाहते हैं कि वो इसको एडिट भी कर सकें तो कैन एडिट चुनें, और अगर आप उनको ऑनर भी बनाना चाहते हैं इस वेबसाइट का तो इज़ ऑनर चुन लें। और अब वेबसाइट पे जो भी काम आपको करना था वो हो गया हो तो आप यहाँ से लॉग आउट कर दें। अब हम आपको वो वेबसाइट ओपन करके बता देते हैं। ये ब्राउज़र ओपन करने के बाद नोटपैड से वेबसाइट का एड्रेस लेकर ये इसको हमने एड्रेस बार में पेस्ट कर दिया और अब एंटर कर दें।
ये देखिए, ये वेबसाइट ओपन हो गई है और ये जो पेजेस हमने बनाए थे वो यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। इस अध्याय में हमने सीखा वेबसाइट के पेज एडिट करना, नया पेज बनाना और वेबसाइट को लाइव करना। एक विनम्र निवेदन, यदि आपको Gyanyagya का ये प्रयास सार्थक लगता है और आप भी इस उद्देश्य।